मंगलवार 6 अक्टूबर 2009 को श्री सद्गुरु सिद्धराज Manik Prabhu महाराज का महानिर्याण हुआ। यह समाचार सर्वत्र फैलते ही हजारों की संख्या में भक्तजन माणिकनगर में एकत्रित होने लगे। महाराज श्री जिस स्थान पर अपना नित्य अनुष्ठान किया करते थे, उसी हॉल में उनके पार्थिव देह को रखा गया था। महाराज श्री के वियोग से सब दुख में डूबे हुए थे, परंतु उस दिन माणिकनगर के वातावरण में जो अलौकिक छटा थी, वह शब्दों में बता पाना कठिन है। जब कोई सिद्ध पुरुष अपने अवतार कार्य को समाप्त कर निज धाम के लिए प्रयाण करता है, तो उसकी कीर्ति सुगंध से सारा वातावरण सुरभित हो उठता है। वह सत्पुरुष अपने जीवन को सफल और सार्थक बनाकर अपनी तपस्या को परिपूर्ण कर अमरत्व का वरण करता है। वह एक पुण्य पर्व है, इसलिए यद्यपि सारा परिवेश शोक से संतप्त होता है, तथापि उस वातावरण में अमंगल का लेश मात्र भी नहीं होता। यह पंचभूतात्मक प्रकृति उस महात्मा के उपकारों के प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए उत्तेजित हो उठती है। उस दिन भी माणिकनगर का कण कण भाव विभोर होकर श्री सिद्धराज प्रभु की यशोकीर्ति का गुणगान कर रहा था। दर्शन के लिए लोगों की लंबी कतार लगी थी। छोटे छोटे गांवों से, शहरों से और न जाने कहां कहां से लोग महाराज श्री के अंतिम दर्शन के लिए उमड़ पड़े थे। उस दिन वह प्रत्येक व्यक्ति माणिकनगर में मौजूद था जिसने कभी न कभी अपने जीवन में महाराज श्री की कृपा, उनका आशीर्वाद प्राप्त किया था। महाराज श्री के निवास स्थान पर निरंतर भजन चल रहा था। 48 घंटों तक लगातार दर्शन की कतार लगी रही, परंतु फिर फिर नए लोग जुड़ते ही जा रहे थे। कतार बढ़ती ही जा रही थी। सारा परिसर लोगों से खचाखच भरा हुआ था। गुरुवार को प्रातःकाल की वेला में हम सब महाराज श्री के पार्थिव देह के सामने बैठकर भजन कर रहे थे। बारी बारी से भक्तजन ब्रह्मलीन महाराज श्री की परिक्रमा कर नमस्कार करके आगे बढ़ रहे थे। तभी अचानक हटो हटो सांप सांप की चीखें सुनकर सब डर के मारे इधर उधर हट गए। एक काला नाग सांप महाराज श्री के विश्राम स्थान के पास न जाने कहां से प्रकट हुआ। सारा बरामदा और हॉल लोगों से खचाखच भरा हुआ था। वाद्यों के नाद से सारा परिसर गूंज रहा था। ऐसे में इतनी भीड़ में से वह सांप वहां कैसे आ पहुंचा, यह किसी की समझ में नहीं आया।
उस सांप को वहाँ देखकर सब हैरान थे। इससे पहले कि हम समझ पाते कि क्या करना है, वह सांप महाराज श्री के पार्थिव देह के इर्द गिर्द परिक्रमा करने लगा। सब लोग अत्यंत विस्मित होकर देखते रहे। महाराज श्री को तीन प्रदक्षिणाएँ डालकर वह सांप बाहर जाने लगा। हड़बड़ी से दूर हटकर सबने उस सांप के लिए बाहर जाने का रास्ता बनाया। वह नाग अंदर आया कैसे, यह तो किसी ने नहीं देखा था, पर उसे जाते हुए सबने देखा। वह भयानक सांप अत्यंत शांति से बिना किसी घबराहट के रेंगता हुआ द्वार के बाहर गया और सीढ़ियों से नीचे जाकर बगीचे की झाड़ियों में लुप्त हुआ। इस अत्यंत विचित्र और अद्भुत दृश्य को देखकर सब बड़े चकित हुए। ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे एक निर्बुद्ध जीव ऐसा कर सकता है? यह सोचकर सब आश्चर्य व्यक्त कर रहे थे। और सबसे विचित्र बात तो यह है कि वह सांप इतने लोगों के बीच से उस स्थान पर कैसे आया? ऐसे अनेक प्रश्न हैं। जो लोग इस क्षेत्र की महिमा से परिचित हैं और जिनके मन में प्रभु की लीलाओं के प्रति नितांत श्रद्धा है, केवल वही इस रहस्य को समझ सकते हैं। माणिक नगर का परिसर प्राचीन काल से मणिचूल पर्वत के नाम से जाना जाता है। यह परिसर अत्यंत दिव्य और पवित्र है, जो विशिष्ट प्रकार की आध्यात्मिक ऊर्जा से आप्लावित है। श्रीमन मार्तंड Manik Prabhu महाराज इस क्षेत्र के माहात्म्य का वर्णन करते हुए बताते हैं कि इस स्थान पर अनेक सिद्ध पुरुष और योगी जन गुप्त रूप से वास करते हैं। वे अदृश्य रूप से इस क्षेत्र में रहकर अनेक वर्षों से साधना कर रहे हैं। विशिष्ट पर्व पर ही आवश्यकतानुसार किसी प्राणी, पक्षी अथवा मनुष्य के देह का आलंबन लेकर इन सिद्धों ने लोक में स्वयं को प्रकट किया है। ब्रह्मलीन महाराज श्री के दर्शन करने के लिए प्रकट हुआ वह सर्प गलती से भटक कर आया हुआ कोई सामान्य जीव न होकर इस क्षेत्र में वास कर रहे पुण्यात्माओं का प्रतिनिधित्व करने वाला कोई सिद्ध पुरुष ही था, जो सर्प रूप धरकर श्री सिद्धराज प्रभु के अंतिम दर्शन कर उन्हें समस्त सिद्ध परंपरा की ओर से आदरांजलि अर्पित करने हेतु वहाँ प्रकट हुआ होगा। ऐसी हमारी मान्यता है। यह क्षेत्र ऐसे अनेक अनाकलनीय चमत्कारों का साक्षी रहा है, जिनके अंतःकरण श्रद्धायुक्त हैं, वे अत्यंत सौभाग्यशाली हैं, क्योंकि केवल उन्हीं को प्रभु की अलौकिक लीलाओं के समय-समय पर दर्शन होते हैं।